Welcome you all to Beat the Street. जैसा कि आपको सबको पता है कि कोरोना वायरस पूरे देश में फैल रहा है और जिस तरीके से चीज़ें चल रही है उस तरीके से अब देख के लगता है कि कहीं ना कहीं बिजनेसेस सारे जो भी हैं वो ऑनलाइन जिस तरीके से सस्टेनेबिलिटी शो कर रहे हैं, आने वाले समय में ऐसा माना जा रहा है कि सारे बिजनेस लगभग ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में चलेंगे और उसके लिए कोई कंपनी है जो पूरा काम करके देती है बी टू बी सेगमेंट में, वो है IndiaMART intermesh। आज हम बात करने वाले हैं IndiamART intermesh के बारे में और इसके रिजल्ट्स के बारे में और डिस्कशन करेंगे कंपनी के पूरे बिजनेस ओवरव्यू, कंपनी का FUNDAMENTAL ANALYSIS करेंगे और साथ ही साथ इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन में कंपनी ने अपनी क्या एक्सपेक्टेशन दी है बिजनेस के परफॉर्मेंस के लेकर, बिजनेस का overview, financial performance, product overview, technical जो भी चीज़ें हैं टेक्निकल एनालिसिस भी करेंगे। तो वीडियो को अगर आप एंड तक देखेंगे तो आज आप, मैं आपको गारंटी देता हूँ कि कहीं ना कहीं आप इंडिया मार्ट में से ज़रूर इन्फ्लुएंस होंगे और उनका जो बिजनेस मॉडल और बिजनेस सेगमेंट में वो काम करते हैं कहीं ना कहीं वो आपको एक उस कंपनी के प्रति आपके लिए एक प्यार जगता देगा, ये मैं गारंटी देता हूँ, क्योंकि कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है काफ़ी प्यारा है और वो आज हम पूरा एनालिसिस करेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखना है, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को आ, क्या जो आपको बेल बटन बेल आइकन है उसे प्रेस करना है। तो शुरुआत करते हैं कंपनी के बिजनेस ओवरव्यू से। तो कंपनी का बिजनेस ओवरव्यू अगर हम बताएं तो ऑफलाइन डिस्कवरी और टू ऑनलाइन मार्केट प्लेस। तो ये क्या करते हैं, एक बहुत ही सिंपल बिजनेस मॉडल है। ये क्या है, इनकी एक एप्लीकेशन है। तो ये क्या करते हैं, ऑफलाइन डिस्कवरी करते हैं कि कौन-कौन सी दुकान है या कौन-कौन सी शॉप्स हैं जो ज़्यादा चलती है और साथ ही साथ उसको फिर लिस्ट कर देते हैं अपनी, अपनी एप्लीकेशन पे और वो वहाँ से प्रोवाइड करते हैं उनको लीड्स। और इसी तरीके से उनको, उनके लिए आप कह सकते हैं उनके लिए जो जो भी उनको चीज़ें चाहिए ऑनलाइन जाने के लिए वो सारी चीज़ें उनको प्रोवाइड करते हैं। उनका एक ईजी इंटरफेस बना के देते हैं ताकि लोग ऑनलाइन शिफ्ट हो सकें। और जिस तरीके से कोरोना वायरस ने चीज़ों को सोचने का बद-, नज़रिया बदला है, कहीं ना कहीं इंडिया मार्ट जैसी कंपनियों को कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। अगर आप देखेंगे तो काफ़ी काफ़ी हद तक इन्होंने कंपनी ने अच्छी ग्रोथ दी है पिछले, पिछले अगर पूरे क्वार्टर में देखें, जब से मैंने इसके ऊपर पहली वीडियो बनाई थी जिसमें हमने पूरा और डिटेल्ड एनालिसिस किया था, और आज भी वीडियो में हम काफ़ी अच्छा और डिटेल्ड एनालिसिस करने वाले हैं। कंपनी के पूरे जो सेगमेंट है उस पूरे को एनालिसिस करेंगे। और कोविड की जिस तरह से सेकेंड वेव आई है, कहीं ना कहीं इस तरीके की कंपनीज़ को फोकस में वापस से खड़ा कर दिया है, क्योंकि कहीं ना कहीं सभी लोग हैं जो ऑनलाइन एक्सपेक्टेशन रखते हैं और ऑनलाइन जाने की यहाँ पर संभावनाएं पैदा होती है। तो इंडिया का जो largest B to B segment है जिस पे कंपनी काम करती है, तो ये क्या करते हैं, बी टू बी मतलब होता है business to business. Business to business मतलब कि एक दुकानदार से अगर दूसरे दुकानदार को मार्केट में माल खरीदना है, अगर आप कोई भी प्रोडक्ट जैसे आप कह सकते हैं पेन खरीदना है, अगर दुकानदार को खरीदना है जो आपके लोकल सप्लायर है तो उसको कहीं ना कहीं से बाई करना पड़ेगा। और उस बाई करने के लिए पहले ऑनलाइन प्लेटफॉर्म नहीं हुआ करता था, उसको वहाँ पर जाना पड़ता था। बट इंडिया मार्ट ने उस चीज़ को ईजी कर दिया है और वो वहाँ पर अगर आप लार्ज क्वांटिटी में खरीदते हो तो कहीं ना कहीं वो आपको छूट भी देते हैं, वो आपको।
बिजनेस के जो भी नीचे वाले लोकल सप्लायर हैं उनसे कनेक्ट करवाते हैं, लोकल सप्लायर को बड़े बिजनेसमैन से कनेक्ट करवाते हैं, ताकि चीज़ें के चीज़ों को स्मूथली किया जा सके और फास्ट किया जा सके। और ये दोनों ही तरफ की डिस्कवरी मार्केट प्लेस में करते हैं। बिहेवियरल डाटा उनके पास होता है, एल्गोरिथमिक डाटा होता है, किस तरीके से इनका नेटवर्क है वो काफ़ी देखने लायक आपको होगा। तो वीडियो को आपको पूरा देखना होगा तभी आपको चीज़ें समझ में आएगी। तो अब इनका क्या क्या काम है वो देख लेते हैं कि प्रोडक्ट्स और सप्लायर्स को ये अपने प्लेटफॉर्म पर लाते हैं। मल्टीलिंगुअल सर्च, अलग अलग लैंग्वेज में आप चीज़ों को सर्च कर सकते हो। पूरा जो डेटा ड्रिवन है वो एआई के थ्रू है, मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू। आपने अगर लैपटॉप सर्च किया तो लैपटॉप के लिए जो जो भी आपको आने चाहिए असली में वो पूरा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू आपको देखने को मिलता है। वहीं अगर स्पेसिफिकेशंस वहाँ पे दिखाता है, प्राइस डिस्कवरी, आप डिमांड और सप्लाई, और या आप वहाँ पे देख सकते हैं प्राइस डिस्कवरी का भी ऑप्शन आता है। आपका जो कन्वर्सेशनल कॉमर्स है वो बढ़ता हुआ है। पेमेंट ऑप्शन भी यहाँ पे बहुत सारे तरीके के हैं, web store front, R F Q, cloud telephony, तो ये सारी चीज़ें हैं। मोबाइल बेस्ड अकाउंटिंग, तो ये अकाउंटिंग अकाउंटिंग इन सब चीज़ों को ईजी कर देता है, कस्टमर रिलेशनशिप को ईजी कर देता है, ताकि बड़े जो प्लेयर्स हैं वो यहाँ पर छोटे लोगों से कनेक्ट हो सके और छोटे लोग बड़े लोगों से कनेक्ट हो सके जो बड़े मात्रा में माल बनाते हैं। तो इससे आप देख सकते हैं कि कितनी चीज़ें ये अपने प्लेटफॉर्म पे सर्व करते हैं। ये उनकी वेबसाइट है, हर चीज़, हर तरह की चीज़ आप देख सकते हैं कहीं ना कहीं मार्केट में ये उतारते हैं। इंडस्ट्रियल प्लांट से लेके मैकेनिकल कंपोनेंट से लेके कॉस्मेटिक, टॉयलेटरीज, वेजिटेबल्स हो गए, कंस्ट्रक्शन हो गया, अपीरल हो गए, हर तरीके का प्रोडक्ट आपको इंडिया मार्ट पे देखने को मिल जाएगा। जो प्रोडक्ट आपको अमेजोन पे भी नहीं देखने को मिलेगा वो यहाँ पर कहीं ना कहीं इंडिया मार्ट ने ऐसा काम किया कि आप बी टू बी सेगमेंट में वो प्रोडक्ट देख सकते हैं। सेवेंटी टू मिलियन प्रोडक्ट कम नहीं होते हैं, साढ़े सात हज़ार सात करोड़ बीस लाख प्रोडक्ट यहाँ पर कभी कम नहीं होते हैं और फिफ्टी सिक्स इंडस्ट्रीज़ को ये कंपनी सर्व करती है। अब आ जाते हैं हम अगर कुछ नई चीज़ों पे बात करें तो ये end to end value chain discovery पे फोकस करते हैं, जिसमें ये आपको रॉ मटेरियल भी ला के देंगे, आपको मशीनरी भी प्रोवाइड करेंगे, कंपोनेंट भी देंगे और फाइनल प्रोडक्ट तक आदमी से आदमी को जहाँ पर पहुँचाना है वो भी पहुँचा के देंगे। तो ये पूरी की पूरी वैल्यू चेन को सर्व करते हैं, जिस कारण इनके पास डिमांड और सप्लाई का पूरा का पूरा वैल्यू चेन है, जिसके कारण यहाँ पर कहीं ना कहीं कस्टमर को ज़्यादा मिलता है। और साथ ही साथ आपको ये भी जानकर खुशी होगी कि जो सप्लायर है वो भी खुश रहता है और जो ये क्योंकि एक अच्छा प्लेटफॉर्म देते हैं जिसमें पूरी पूरी वैल्यू चेन को सर्व करने की काबिलियत रखते हैं। इसी के कारण ये कंपनी काफ़ी वेल डाइवर्सिफाइड है और company metro cities, tier two cities, हर तरीके की सिटीज़ में काम करती है। तो ये आपके लिए अच्छा आ, मौका होगा। अगर आप, आप भी अगर किसी सप्लायर के थ्रू अगर माल खरीदते हैं तो आपको भी एक बार ट्राई करना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं ये इनकी जो रेट्स होती है वो काफ़ी अच्छी होती है। ये तीनों सेगमेंट में काम करते हैं। कॉल एसएमएस से भी आप इनकी क्लाउड टेलीफोनी को यूज़ करके सप्लायर को कनेक्ट कर सकते हैं। आपको चैट और ईमेल का भी सपोर्ट मिलता है, सीआरएम यहाँ पर मिलते हैं और साथ ही साथ आप अपने अपने कोटेशंस भी दे सकते हैं और वो पूरी वेरीफाइड होते हैं। तो ये एक प्लेटफॉर्म है जो आपको टू Two way discovery market place है, सप्लायर के लिए भी और बायर के लिए भी। तो ये काफ़ी अच्छा बिजनेस सेगमेंट निकल के आता है। अब अगर हम निकलते हैं तो कंपनी का ये इस तरीके का बिजनेस का पूरा इंटरफेस रहता है, जिसमें आप बात कर सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, सब तरीके की यहाँ पे सर्विसेज यहाँ पर देखने को मिलती है। कैटलॉग आप कह सकते हैं, उसमें कितने मॉडल्स हैं, किस तरीके की चीज़ें हैं, आपको क्या कन्वर्सेशन करनी है, वो भी सब वहाँ पे ऑटोमेटिक लिखा हुआ रहता है। तो इस तरीके से बायर्स की लीड यहाँ पर काम करती है। अगर हम बात करें कुछ फैक्ट्स की तो आप देख सकते हैं कि 6.5 मिलियन सप्लायर स्टोर फ्रंट यहाँ पर कंपनी के पास हैं। वहीं 72 मिलियन कंपनी के पास प्रोडक्ट्स की लिस्टिंग है, 97,000 प्लस कैटेगरीज। आप देख सकते हैं कितना बड़ा और स्ट्रॉन्ग नेटवर्क कंपनी के पास है बी टू बी सेगमेंट में। तो कहीं ना कहीं कंपनी में एक बहुत बड़ी यहाँ पर काबिलियत है जो कंपनी को सर्व करती है। और आने वाले समय में जिस तरीके से चीज़ें चेंज हो रही है, कोरोना वायरस के कारण कई छोटे छोटे सप्लायर्स भी इंडिया मार्ट जैसी सर्विसेज को यूज़ करने लगे हैं ताकि उनको भी कहीं जाना नहीं पड़े और वहीं से यहाँ डायरेक्ट माल आ सके। 125 मिलियन आप कह सकते हैं रजिस्टर्ड बायर हैं और रिपीट बायर है 57% और मंथली बिजनेस इंक्वायरीज 50 मिलियन, मतलब 5 करोड़ के लमसम की इंक्वायरीज यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो वो काफ़ी यहाँ पर स्ट्रॉन्ग चीज़ पैदा करती है। Return on investment driven subscription based revenue model है। तो इनको पैसा कैसे मिलता है? तो अब क्या होता है कि एक तो ये प्रीमियम मॉडल पे काम करते हैं। प्रीमियम मॉडल क्या होता है? तो फ्री प्लस प्रीमियम मॉडल, मतलब जो फ्री सप्लायर है वो अपने चीज़ों को फ्री में डाल दो और जो फ्री जो लेना होगा वो भी फ्री में यहाँ पर कनेक्ट करने की सुविधाएं देती है। तो ये तो हो गया प्रीमियम, जिसमें 6.3 मिलियन सब्सक्राइबर सप्लायर आते हैं। वहीं उसके बाद होते हैं कुछ customer silver monthly, silver annual, gold और प्लेटिनम। तो इसमें क्या होगा कि जो सिल्वर मंथली वाला है उसमें आपको मंथली पेमेंट करना है और आपको सिल्वर की सर्विसेज, मतलब कि जिसमें प्रायोरिटी लिस्टिंग मिल जाएगी, आपका जो नाम है वो थोड़ा ऊपर आएगा, आपके प्रोडक्ट जल्दी बिकेंगे, आप कह सकते हैं आपकी जो प्रोफाइल होगी उसको थोड़ा ऊपर शो करेंगे, ऑनलाइन पेमेंट या और बहुत सारी जो दूसरी सुविधाएँ हैं वो देंगे आपको, क्लाउड टेलीफोनी मतलब कि आपको कॉल कॉल कन्वर्सेशन वाली जो सारी सुविधाएँ हैं वो देंगे आपको, जो लीड मैनेजर आपका यहाँ पर प्रोफाइल मेंटेन करेगा, और ये सारी चीज़ें होती है जो प्लेटिनम गोल्ड और इनमें ज़्यादा मिलने लग जाती है। और वहीं top ten percent of contributes forty one percent of revenue, जो प्लेटिनम वाले लोग हैं वो यहाँ पर 41% रेवेन्यू का कवर करते हैं, जो काफ़ी बड़ी बात है क्योंकि और 95% तक का रेवेन्यू का पार्ट है जो ये प्लेटिनम, गोल्ड और सिल्वर और सिल्वर मंथली से यहाँ पर कमाते हैं। तो इनका जो पूरा मॉडल है ये क्योंकि प्री पेमेंट करना पड़ता है तो यहाँ पर लॉस होने की संभावनाएं बिल्कुल कम है। और कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है आपको मैंने बताया कि एक तगड़ा बिजनेस मॉडल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। वहीं अगर हम बात करें कि कंपनी के कंपनी के नेशन वाइड सर्विस कवरेज की, तो 1000 से ज़्यादा सिटीज़ में कंपनी का काम है और वाइड नेटवर्क है। सेल्स फोर्स और चैनल पार्टनर भी कंपनी के साथ काफ़ी हैं और ऑनलाइन मोड, ऑफलाइन मोड हर तरीके से यहाँ पे कंपनी काम करने लग गई है। अब इसके बाद अगर हम बात करें कि कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ्स की, तो कंपनी के पास सबसे तगड़ा ब्रांड नेटवर्क है, ब्रांड भी है, नेटवर्क भी है, एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस है, क्योंकि उनके पास डेटा इतना सारा है और किस कस्टमर क्या बनाता है, कौन सा सप्लायर क्या खरीदता है, वो सारे डेटा से कंपनी कहीं ना कहीं एक यूनिक पैरामीटर्स में आप कह सकते हैं कि आ चुकी है और जिसके कारण कंपनी के पास काफ़ी बड़ा स्ट्रॉन्ग बेस निकल के आता है। कैटालॉग भी कंपनी के पास काफ़ी तगड़े हैं, प्राइसिंग भी कंपनी की कॉम्पिटिटिव प्राइसिंग है। वहीं अगर बात करें कि फ्रेगमेंटेड मार्केट में भी कंपनी का बहुत बड़ा यहाँ पर नाम निकल के आता है।
इसके अलावा स्ट्रेटेजिक आउटलुक को अगर हम देखते हैं और आप बात करते हैं बिजनेस के ऑपरेशनल परफॉर्मेंस की, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप एक इन्वेस्टर हैं तो आपको ये देखना काफ़ी ज़रूरी है ऑपरेशनल और फाइनेंशियल परफॉर्मेंस, क्योंकि कंपनी का बिजनेस मॉडल तो मैंने आपको बताया कितना सही और कितना तगड़ा बिजनेस मॉडल है और आने वाले समय में आपको ग्रोथ यहाँ पे साफ साफ नजर आती है। और अगर हम बात करें ईयरली ट्रेंड्स की तो 23% का सी ए जी आर कम नहीं होता है और इस सेगमेंट में यहाँ पर आगे आने वाले समय में काफ़ी अच्छी एक्सपेक्टेशन है। क्वार्टरली ट्रेंड्स में 9% का C A G R year on year basis पे देखने को मिलता है। वहीं अगर हम बात करें ईयरली ट्रेंड्स में paying subscribe paying subscription suppliers के, के ईयरली ट्रेंड में तो 16% का सी ए जी आर और क्वार्टरली ट्रेंड्स में यहाँ पे थोड़ी सी गिरावट आपको देखने को मिलती है, 3% का ही सी ए जी आर यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिलती है। अगर हम रेवेन्यू पर पेइंग एनुअलाइज रेवेन्यू पर पेइंग सब्सक्राइबर की बात करें तो उससे वहाँ पे हमारे को निकल के आता है कुछ सिक्स परसेंट का सी ए जी आर जो कि है थाउजेंड्स में, तो फोर्टी थ्री थाउजेंड एक आदमी पेमेंट करता है एक साल के लिए सब्सक्राइबर जो भी है वो। और आप क्वार्टर रिटर्न्स की बात करें तो फोर्टी सेवन थाउजेंड तक रुपीज़ का सब्सक्राइबर एक आदमी पेमेंट करता है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर ग्रोथ आपको साफ साफ दिखती है, क्योंकि आजकल प्रीमियम मॉडल में भी लोग प्रीमियम को प्रेफर करते हैं क्योंकि वहाँ पर ज़्यादा सर्विसेज मिलती है और ज़्यादा यहाँ पर एक्सपेक्टेड जो रिजल्ट्स हैं पॉजिटिव आने के बढ़ते हुए नजर आते हैं। रजिस्टर्ड बायर की बात करेंगे तो छत्तीस परसेंट तक का सी ए जी आर मिला है, जो आपको शो करता है कि कहीं ना कहीं कोरोना के कारण यहाँ पे लगातार कोरोना और कोरोना के अलावा भी चीज़ें लोगों की जो सोच है वो ऑनलाइन के प्रति अभी पॉजिटिव होती जा रही है, जिसके कारण और यहाँ पे लोगों के पास जो इंटरनेट की एक्सेसिबिलिटी है वो भी बजट बढ़ रही है, तो वहाँ पे कहीं ना कहीं ये क्वार्टर रिटर्न्स में भी ट्वेंटी टू परसेंट का सी ए जी आर कवर करता है। ट्रैफिक काफ़ी हद तक बढ़ चुका है, आप देख सकते हैं थर्टी परसेंट की सी ए जी आर और क्वार्टरली ट्रेंड्स में फोर्टी टू परसेंट, क्योंकि कोरोना और कोविड के कारण यहाँ पर कंपनी को बहुत ही बढ़िया आप कह सकते हैं कि रिटर्न देखने को मिले और मोबाइल के थ्रू एटी परसेंट का ट्रैफिक आता है, तो आप देख सकते हैं कि कंपनी के पास कितनी ग्रोथ एक्सपेक्टेड है। बिजनेस इंक्वायरीज बढ़ती जा रही है, फोर्टी परसेंट का C A G R, quarterly trends में ट्वेंटी नाइन परसेंट का सी ए जी आर और यूनिक बिजनेस इंक्वायरीज भी यहाँ पे थर्टी फोर परसेंट का सी ए जी आर और ninety six thousand, ninety six million subscribe inquiry अगर एक आपको साल में मिलती है वो भी यूनिक, तो वो कहीं ना कहीं एक यूनिक प्रपोजिशन में खड़ा करती है। इसके अलावा अगर हम बात करें कंपनी के फाइनेंशियल ईयर 2021 की, तो registered buyers 125 million, total business inquiries 610 million, daily unique business inquiries 96 और टोटल ट्रैफिक आप बात करेंगे तो 960 मिलियन। तो ये ओवरऑल आपको पर्सपेक्टिव देता है कि किस तरीके से कंपनी काम कर रही है। कंपनी में ग्रोथ है और टोटल एम्प्लॉइज़ की जो कॉस्ट है वो भी लगातार कम होती जा रही है। कंपनी पूरी ए आई ड्रिवन सर्विसेज पे काम कर रही है। वहीं अरपू की बात करें तो 43,000 का अरपू कंपनी ने दिया है, जो काफ़ी एक तगड़ा अरपू यहाँ पर आप देख सकते हैं। कोविड नाइन्टीन और इन सब चीज़ों की अगर हम बात करें तो उसके कारण कंपनी के फाइनेंशियल परफॉर्मेंस में काफ़ी बड़ा ग्रोथ देखने को मिलता है। टोटल इनकम यहाँ पे सात प्रतिशत से अप है, 756 करोड़ का तगड़ा रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन यहाँ पे निकल के आता है। ईबिटा में 94% का राइज देखने को मिलता है, जो कि एक आप कह सकते हैं 94% का राइज एक बहुत बड़ा राइज है, क्योंकि 49% के मार्जिन पे कंपनी काम कर रही है। जी हाँ, क्योंकि कंपनी का जो पूरा मॉडल है वो एसेट लाइट बिजनेस मॉडल है और उसके कारण यहाँ पर जो इबिटा की जो ग्रोथ है और सर्विस बेस्ड जो मॉडल है वो काफ़ी हद तक ज़्यादा मार्जिन देता है एज़ कंपेयर टू मैन्युफैक्चरिंग और दूसरी इंडस्ट्रीज़ के मुकाबले। डेफर्ड रेवेन्यू 726 करोड़ पे है और वहीं ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ की बात करें 24%, नेट प्रॉफिट 280 करोड़ और 90% तक आप कह सकते हैं हर फ्रंट पे कंपनी ने फाइनेंशियली काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस दिया है। 37% का नेट प्रॉफिट का मार्जिन है, जो कि एक कंपनी में काफ़ी अच्छी पोजिशनिंग पैदा करता है। कैश एंड इन्वेस्टमेंट की बात करें तो 154% का राइज देखने को मिलता है। दो हज़ार तीन सौ पैंसठ करोड़ रुपीज़ यहाँ पर इन्वेस्टमेंट में देखने को मिलते हैं। वहीं क्वार्टर वन क्वार्टर फोर के रिजल्ट की बात करें तो टोटल इनकम 190 करोड़ का यहाँ पर देखने को मिलता है और वहाँ पर 1% का राइज है। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में भी 6% का राइज और नेट प्रॉफिट में यहाँ पे कहीं कहीं एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिली, 26% का राइज। ईबिटा आप देख सकते हैं 85 करोड़ रुपीस का और 463% का यहाँ पर अप ट्रेंड देखने को मिलता है, जो साफ शो करता है कि कंपनी में फाइनेंशियली और ऑपरेशनली कितना दम है, कंपनी का बिजनेस मॉडल तगड़ा है। और कंपनी के अगर हम बात करें कंसोलिडेटेड लेवल के ईयरली ट्रेंड्स की तो 22% का revenue from C A revenue from operation में सी ए जी आर देखने को निकलता है। ईबिटा की बात करें तो 49% का ईबिटा कंसोलिडेटेड लेवल पे, को एक, एक भी आप पॉइंट बताएं जिसमें कंपनी आपको लग रहा है कि फ्रंट में कमज़ोर है, तो वो मैं यहाँ पे आपको दावा करता हूँ, क्योंकि मैंने जब पहले, पहला वीडियो बनाया था दिसंबर में, दिसंबर के लमसम, तब भी कंपनी ने काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस दी थी। उसके बाद से आप देख सकते हैं, मैं भी आपको टेक्निकल चार्ट्स में लेकर चलूँगा और वहाँ पे भी आपने काफ़ी अच्छी ग्रोथ आपको मैं बताने वाला हूँ। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करेंगे, 37% का profit after tax yearly trend पे आप देख सकते हैं, कहीं ना कहीं एक बहुत ही बड़ा मार्जिन कंपनी के पास है, 29% का मार्जिन क्वार्टरली ट्रेंड्स में भी आप देख सकते हैं, thirty nine, forty nine, forty percent के लमसम के company on an average thirty percent के मार्जिन पे कंपनी काम करती है। फाइनेंशियल परफॉर्मेंस हमने ओवरऑल तो देख ही लिया है, बस यहाँ पे अगर हम कंपनी को कंपेयर करें अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर चेंज के मुकाबले, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वार्टर फोर में सिक्स प्रतिशत का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से राइज देखने को मिलता है। वहीं अगर हम बात करें कंपनी का EBITDA sixty three percent, profit before tax forty six percent और टैक्स एक्सपेंस को छोड़ें और नेट प्रॉफिट पे आते हैं तो 26%। तो हर फ्रंट पे कंपनी ने काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस दी है क्वार्टर फोर के क्वार्टर, क्वार्टर फोर फाइनेंशियल ट्वेंटी के कंपेरिजन में हर कंपनी ने हर फ्रंट पे काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। अब आ जाते हैं कंपनी के, अगर हम कुछ फाइनेंशियल मैट्रिक्स की बात कर लें जो पिछले सालों से कंपैरिजन में यहाँ पर कितनी ग्रोथ देखने को मिली है, तो फाइनेंशियल ईयर 16 से 251 करोड़ के टोटल इनकम को हमने बढ़ाकर 756 मतलब कि थ्री एक्स कर दिया है। वहीं अगर हम बात करते हैं कंपनी के नेट प्रॉफिट की, तो जहाँ पर कंपनी को लॉसेज हुआ करते थे, अभी 280 करोड़ प्लस के यहाँ पर कंपनी को प्रॉफिट्स हो रहे हैं। तो ये देखते हैं कि ये साफ साफ टर्न अराउंड है। इबिटा मार्जिन जो नेगेटिव हुआ करता था आज 49%, ये देखे आप, ये शो देखो, इबिटा जो यहाँ पर कहीं ना कहीं नेगेटिव हुआ करता था और अभी पॉजिटिव होने के बाद 49% का इबिटा कहीं ना कहीं ये शो करता है कि कंपनी एक सस्टेनेबिलिटी के थ्रू जा रही है और वो यहाँ पर आपको आने वाले समय में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे सकती है।
फाइनेंशियल परफॉर्मेंस अगर स्टैंड अलोन बेसिस पे बात करें तो भी यहाँ पर सारी चीज़ें पॉजिटिव ही नज़र आती है। अब आपको लेके चलते हैं हम अपने स्क्रीनर पे। स्क्रीनर से पहले हम टेक्निकल चार्ट्स देख लेते हैं आज। तो स्क्रीन से पहले टेक्निकल चार्ट्स हम देखेंगे आज IndiaMART intermesh के। तो इसको ओपन होने दो दो मिनट दीजिए मुझे। ये रेन इंडस्ट्रीज़ का खुला हुआ है, अगर हम इसको चेंज करते हैं और हम इंडिया मार्ट, तो अगर आपने रेन इंडस्ट्रीज़ की अगर नहीं देखा है तो रेन इंडस्ट्रीज़ को भी आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। हमारी वीडियोस आ चुकी है रेन इंडस्ट्रीज़ पे और उसका भी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस काफ़ी तगड़ा रहा है। अभी अगर हम देखेंगे मार्केट ओपन हो चुका है, मार्केट चल रहा है, तो अभी यहाँ पर कहीं ना कहीं आठ परसेंट का नीचे गिरावट देखने को मिली है। मार्केट आज नेगेटिव है। बट आपको मैं एक जो चीज़ बताने वाला था, जो दिसंबर में मैंने यहाँ पर वीडियो बनाई थी और वो यहाँ पर जो लेवल्स थे वो आप देख सकते हैं, पाँच हज़ार रुपये के लेवल्स थे और आज कंपनी आठ हज़ार रुपये पे है और कंपनी ऑलरेडी दस हज़ार रुपये का एक टच करके आ चुकी है। तो ये यहाँ पर शो करता है कि पाँच हज़ार से दस हज़ार, हंड्रेड परसेंट का राइज हमारी वीडियो बनाने के बाद देखने को मिला था। तो ये कहीं ना कहीं शो करता है एक क्रेडिबिलिटी कि हम किस तरीके से काम कर रहे हैं, तो उसको एक लाइक तो बनता है। जी हाँ, एक लाइक तो बनता है। और इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि कंपनी का अगर हम परफॉर्मेंस देखें और अगर हम मैं आपको चार्ट को थोड़ा सा अगर हम करते हैं तो आपको मैं एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ, क्योंकि कंपनी का जो इबिटा मार्जिन है वो लगातार बढ़ रहा है और नेट प्रॉफिट भी काफ़ी, और क्योंकि कंपनी का बिजनेस मॉडल ही इस तरीके का है कि कंपनी में ग्रोथ है, तो और कोरोना के बाद यहाँ पर चीज़ें काफ़ी चेंज हो चुकी है। तो अब ये देखेंगे अगर हम, तो ये आप अगर लाइन ड्रॉ करते हैं तो ये शो करता है कि कंपनी में ये जो है एक छोटा सा करेक्शन है और ये करेक्शन आपको ये यू शेप की रिकवरी यहाँ पे देता हुआ नजर आएगा। और ये फिर heading towards ten thousand first target, ये टारगेट वन है। टारगेट टू में आपको बता दूं, टारगेट टू हमारा रहेगा बारह हज़ार रुपये का और टारगेट थ्री रहेगा तेरह हज़ार रुपये का। जी हाँ, ये टारगेट्स आप दिवाली तक एक्सपेक्टेड कर सकते हो। और जिस तरीके से कोरोना और ये सारी चीज़ें चल रही है, पूरा बिजनेस जो सबका है वो लगातार शिफ्ट होता जा रहा है और कहीं ना कहीं इंडिया मार्ट को उससे सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है, क्योंकि वो ऑनलाइन मार्केट प्लेस में काफ़ी बड़ा नाम है। और ये जो पूरी ट्रेंड लाइन है जो मैंने आपको लिए बनाई है वो यहाँ पे कहीं ना कहीं शो करती है कहीं ना कहीं कंपनी में आने वाले समय में ये दस हज़ार का जो है, तो अभी आप बाय कर सकते हैं, पूरी राय है बाय करने की। हाँ, और जो गिरावट कंपनी में देखने को मिल रही है वहाँ पर बाय करके चलें और आपको यहाँ पे अच्छा खासा रिटर्न यहाँ पर देखने को मिल जाएगा जल्दी से जल्दी ही। अब आ जाते हैं कंपनी के स्क्रीनर डॉट इन पे, जहाँ पे हम स्क्रीनर पे हम, हम देखते हैं कि कंपनी किस तरीके से चीज़ें करती है और कंपनी का जो बिजनेस, कंपनी का जो परफॉर्म ये अपना है ना, कंपनी का कंपनी का अपना share holding pattern, I am so sorry, company का शेयर होल्डिंग जो पैटर्न होता है वो हम यहाँ पर देखते हैं। मार्केट कैप की बात करें, twenty six thousand seven hundred sixty seven crore rupees का मार्केट कैप कंपनी ने एस्टाब्लिश कर लिया है। काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस दी है, नौ हज़ार नौ सौ बावन का हाई बनाया है, दो हज़ार पैंतीस का लो बनाया है। करंट प्राइस की बात करें आठ हज़ार आठ सौ पंद्रह की और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड thirty nine percent, return on equity twenty nine seven point seven percent और स्टॉक का पी चल रहा है नाइन्टी फाइव पॉइंट सेवन। तो ये आपको याद रखना है थोड़ा, स्टॉक का पी नाइन्टी फाइव पॉइंट सेवन। और वन ईयर का अगर आप देखें चार्ट तो ये दो हज़ार रुपये से आप देख सकते हैं किस तरीके से चीज़ें चेंज हुई और ये कंपनी का टर्न अराउंड और आज नौ हज़ार रुपये पे है। ऑलरेडी चार गुना का यहाँ पर रिटर्न दे चुकी है कंपनी, बट अब यहाँ से भी एक्सपेक्टेशन लगाई जा रही है कि कहीं ना कहीं कंपनी में आने वाले समय में ग्रोथ देखने को बन सकती है। कंपनी पूरी डेट फ्री है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ। और पी के मामले में अगर हम बात करें तो कंपनी के जो पी है दूसरी कंपनीज के कंपैरिजन में जो इस सेगमेंट में है, अगर हम इन्फो एज की बात करें तो 91 का पी उनके पास है और इंडिया मार्ट का 95 का है। तो लगभग लगभग हम वैल्यूएशन देखें तो वैल्यूएशन में ज़्यादा गैप है नहीं। बट अगर जस्ट डायल की बात करें तो 21.6 और उनका थोड़ा सा सेगमेंट अगर हम देखें थोड़ा सा अलग है, बट इंडिया मार्ट और इन्फो एज का लगभग जो पूरा बिजनेस मॉडल है वो काफ़ी सेम टू सेम नज़र आता है। बट जो इंडिया मार्ट है वो डेट फ्री है, कंपनी का मार्केट कैप थोड़ा छोटा है, यहाँ पर एक्सपेक्टेशन ज़्यादा है, कंपनी के पास जो ग्रोथ की जो पोटेंशियल है वो काफ़ी ज़्यादा है और कंपनी ने वो पोटेंशियल शो भी किया है। अगर आप देखेंगे इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन में तो वो पोटेंशियल साफ नज़र आता है। quaterlyresults मैंने आपको बता दिए हैं, प्रॉफिट एंड लॉस हमने देख लिया है, बैलेंस शीट भी हमने देख ली है। अब हम आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ के लिए मैं लाया हूँ वो है कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न। कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करें तो प्रमोटर्स ने लगभग पचास परसेंट के लमसम ही रखी है अपनी इक्विटी पिछले सितंबर 2019 से। वहीं अगर हम एफ आई एस की बात करें, जो मैं आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये कवर करता है वीडियो का, दस परसेंट से आप देखें लगातार बढ़ रही है, ट्वेंटी सेवन परसेंट हो चुकी है। इबिटा लगातार बढ़ रहा है, एफ आई आई की होल्डिंग लगातार बढ़ रही है, डी आई आई को देखो, डी आई आई ने भी बढ़ाई है, पाँच से थोड़ी कम करी है, मैं मानता हूँ वो, और बट यहाँ पर फिर भी पाँच परसेंट के लमसम है। तो मैं ये पॉइंट आउट कर रहा हूँ, शेयर बढ़ी बड़ा है, बट यहाँ पर एक्सपेक्टेशन और जो ग्रोथ है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो पब्लिक की जो शेयर होल्डिंग है आप देखें लगातार कम होती जा रही है। वहीं अगर प्रमोटर और एफ आई आई ने यहाँ पे भर भर के स्टेक खरीदा है तो यहाँ पर ग्रोथ के पोटेंशियल हंड्रेड परसेंट है और आने वाले समय में आप वो देख सकते हैं दस हज़ार, बारह हज़ार, तेरह हज़ार रुपये सारे लेवल्स आपको टच होते हुए नजर आएंगे। तो वीडियो को शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पता चले। इंडिया मार्ट इंटरमेश महंगा शेयर है, थोड़ा महंगा लगेगा आपको, रिटेल निवेशक है, बट ये कंपनी में ग्रोथ पोटेंशियल है। अगर आप चार दो दो हज़ार के शेयर खरीदें, उसके बजाय आप अगर ये एक शेयर खरीदेंगे तो आपको return in terms of percentage ज़्यादा मिलने की संभावना है। तो मेरा यहाँ पर रिकमेंडेशन रहेगा, काफ़ी अच्छा स्टॉक है, कंपनी के पोटेंशियल काफ़ी अच्छे हैं, कंपनी का स्टॉक परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, तो यहाँ पर ग्रोथ के चांसेस काफ़ी अच्छे हैं। लेवल्स मैंने आपको बता दिए, टेक्निकल चार्ट्स भी आपको बता दिया, ट्रेंड लाइन भी आपको सेट करके बता दी, पी रेशो भी लगभग वैल्यूएशंस अच्छे हैं, बट यहाँ पर आने वाले समय में ग्रोथ है। तो वही चीज़ मैं आपको बार बार बताना हूँ। तो चैनल सब्सक्राइब करें, इसी तरह की videos, detail videos, fundamental analysis वाले वीडियोस, इसका पहला एक वीडियो और है वो भी आप देख सकते हैं, जिसमें भी हमने काफ़ी अच्छा एनालिसिस किया है, तो उसका लिंक मैं आपको यहाँ पर दे दूंगा थंबनेल में या डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ पर आप जाके विजिट कर सकते हैं। Thank you so much. Video को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, ताकि हमारी जो रीच है वो थोड़ी बढ़ सके। Thank you so much.